हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक लेटेस्ट निर्णय की भी जानकारी दूंगा और उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं जो आज मैं आपको बताना चाह रहा हूं। देखिए दोस्तों, होता क्या है, बहुत सारे मामले ऐसे होते हैं जो केवल पर्सनल ईगो की वजह से आगे बढ़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने कई बार ऐसे मामले देखे होंगे कि आप लोगों की शादी होती है, अलग हो जाते हैं, अलग होने के बाद पति भी पत्नी के साथ रहना नहीं चाहता और पत्नी भी साथ में रहना नहीं चाहती है। ये दोनों को ही क्लियर होता है कि हमें साथ में नहीं रहना है, लेकिन फिर भी अपनी पर्सनल ईगो की वजह से या और अन्य कारणों से एक दूसरे को तलाक नहीं दिया जाता है। स्पेशली पति के केस में क्या होता है, जब वो पत्नी को कहता है कि तुम अपने पेरेंटल होम में रह रही हो, मेरे साथ काफी समय से नहीं रह रही हो, तो ऐसा करते हैं हम म्यूचुअली आगे बढ़ जाते हैं, आपसी सहमति से इस मामले को निपटा लेते हैं। लेकिन बहुत सारे मामले में आपको यह जवाब मिलता है कि नहीं, तलाक तो मैं बिल्कुल नहीं दूंगी और साथ मुझे रहना नहीं है। अब इस स्थिति में आकर के क्या करें, क्योंकि दोनों का समय वेस्ट हो रहा है। अब पत्नी तो अपनी सहमति से जो है वो अपने माता पिता के यहाँ रह रही है, लेकिन पति ना तो अपनी लाइफ में आगे बढ़ पा रहा है और ना ही सुख और शांति का जीवन जी पा रहा है। ऐसे में क्या करे, तो इसी चीज पर यह नया लेटेस्ट अभी फरवरी 2022 का निर्णय है, जिसका रेफरेंस लेते हुए मैं आपको बताऊंगा जहां पर पति को राहत दी गई। बहुत ही इंपॉर्टेंट निर्णय है दोस्तों, लेटेस्ट निर्णय है, आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा। और यदि आपने अभी तक भी चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें, क्योंकि इस चैनल पर इस तरह के वीडियोज हर रोज मैं कोशिश करके आपके लिए लाता रहता हूं। अब दोस्तों इस मामले में कोर्ट ने कहा कि पति या पत्नी यदि आपसी सहमति से तलाक देने में मना करते हैं, उस स्थिति में जबकि वो पूरी तरह से आश्वस्त होते हैं कि ये विवाह जो है फेल हो चुका है, विफल हो चुका है, हमें साथ में अब नहीं रहना है, तो ये भी अपने आप में एक क्रूरता है। इस मामले में दोस्तों पति के पक्ष में तलाक की डिक्री आ गई थी और पत्नी ने क्रूरता के आधार पर उसको चुनौती दी थी। पति के वकील ने बताया कि जो पत्नी थी वो झगड़ालू थी और उसके कुछ हस्तलिखित यानी उसके खुद के हाथ से लिखे हुए नोट भी अदालत में प्रस्तुत किए थे और साथ ही ये भी बताया था कि उसे व्यक्तित्व विकार की शिकायत थी जिसकी वजह से विवाह बिगड़ गया। और पत्नी का तर्क यह था कि गर्भावस्था के दौरान उसके पति ने कोई भी बिल्कुल भी भावनात्मक सहयोग नहीं दिया। अब दोस्तों कोर्ट ने दोनों ही पक्षकारों की बातों को सुना, सारे तर्कों और एविडेंस को देखा और उसके बाद कोर्ट ने यह कहा कि दोनों पति पत्नी के बीच में किसी भी प्रकार का भावनात्मक बंधन नहीं था और शुरुआत से ही वो एक असंगत जीवन जी रहे थे। और साथ ही कोर्ट ने यह भी माना कि जो पति है वो पत्नी के जो व्यक्तित्व विकार की बात कह रहा है उस बीमारी से संबंधित कोई भी दस्तावेज, कोई भी साक्ष्य प्रस्तुत नहीं कर पाया है, इसलिए पत्नी की उस बीमारी को मानने से कोर्ट ने इनकार कर दिया। लेकिन साथ ही यह भी कहा कि पत्नी के आचरण ने इस विवाह को बिगड़ने में योगदान दिया हो सकता है। कोर्ट ने आगे कहा कि 2017 से पति और पत्नी दोनों अलग रह रहे हैं और फैमिली कोर्ट ने तलाक की डिक्री देने में कोई भी गलती नहीं की है। बच्चे की कस्टडी को लेकर के कोर्ट ने कहा कि बच्चे की कस्टडी माता को दी जाएगी क्योंकि पिता ने बच्चे के लालन पालन में, उसकी परवरिश में कभी कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई है। और साथ ही पिता को यह कहा कि यदि फ्यूचर में वो चाहे तो वो अलग से बच्चे की कस्टडी के लिए पिटीशन फाइल कर सकता है।
तो दोस्तों ये पूरा मामला था, ये kerala high court का मामला है। और दोस्तों आप लोगों के रेफरेंस के लिए जजमेंट का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप पूरे मामले को पढ़ सकते हैं, कॉपी और डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में ऐसी नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.